19 दिसंबर बड़ा सोमवार, साल 2022 की आखिरी एकादशी, अद्भुत संयोग में आई सफला एकादशी। शिवलिंग पर चढ़ा दे यह एक चीज, जीवन भर नहीं होगी धन की कमी, बड़ी से बड़ी परेशानी तुरंत होगी खत्म। ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, पौष मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी को सफला एकादशी के नाम से जाना जाता है। शास्त्रों के अनुसार सफला एकादशी के दिन भगवान विष्णु मां लक्ष्मी का पूजन करने से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और सभी दुखों से छुटकारा मिल जाता है। भगवान श्री कृष्ण ने बताया है कि बड़े-बड़े यज्ञों अनुष्ठानों से मुझे उतना संतोष नहीं मिलता जितना सफला एकादशी का व्रत रखने से मिलता है। सफला एकादशी का व्रत रखने वाले मनुष्य के दुर्भाग्य दूर होता है और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। जो मनुष्य इस दिन व्रत रखते हैं उन्हें भगवान विष्णु की कृपा से जीवन के हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। इसीलिए इस एकादशी को सफलता देने वाली यानी कि सफला एकादशी कहा जाता है। इस बार सफला एकादशी पर त्रिग्रही योग के साथ ही बुद्धादित्य योग और लक्ष्मी नारायण योग भी बन रहा है। इन शुभ योग के चलते इस बार की एकादशी का महत्व कई गुना अधिक बढ़ गया है।
दोस्तों, इस बार एकादशी सोमवार के दिन है। सोमवार के दिन एकादशी होने से इसका महत्व और अधिक बढ़ गया है,
क्योंकि सोमवार का दिन भगवान शिव जी को समर्पित है। सोमवारी एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी जी के साथ साथ भगवान शिव जी का भी विशेष रूप से पूजन किया जाता है। सोमवार और एकादशी के इस शुभ संयोग पर भगवान भोलेनाथ का पूजन करने से भगवान शिव जी के साथ साथ भगवान विष्णु जी की कृपा से हर दुख, कष्ट और परेशानियों से निजात मिल जाती है और सुखी, निरोगी और समृद्ध जीवन प्राप्त होता है। सभी देवी देवताओं में से भोलेनाथ को प्रसन्न करना सबसे आसान है। भोले भंडारी वैसे भी बैरागी हैं और भक्त यदि प्रसन्नतापूर्वक एक लोटा जल भी अर्पित कर दे तो उसकी मुंह मांगी मुराद पूरी कर देते हैं। आमतौर पर शिवलिंग पर जल अर्पित किया जाता है। शिवलिंग पर जल अर्पित करने को जलाभिषेक कहते हैं। लेकिन अगर आप कुछ विशेष प्राप्त करना चाहते हैं तो भगवान शिव जी को अपनी इच्छा के अनुसार अलग-अलग द्रव्य अर्पित करें। दोस्तों, अगर आपको धन संबंधी कोई समस्या है, आप पैसों की तंगी से जूझ रहे हैं, आर्थिक समस्या लगातार बनी हुई है, तो आज के दिन आप सुबह उठकर स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद एक लोटे में शुद्ध जल लें। इस जल में आप शुद्ध शहद मिलाएं। अब शहद मिले हुए इस जल से आप भगवान शिव जी के शिवलिंग का अभिषेक करें।
शिवलिंग का अभिषेक करते समय आप मन ही मन ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहें। महिलाएं और कन्याएं नमः शिवाय मंत्र का जाप करती रहें। जल अर्पित करने के पश्चात अब आप 108 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। महिलाएं और कन्याएं नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। इसके बाद भगवान विष्णु जी के महामंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का भी 21 बार जाप करें। जाप करने के पश्चात अब आप भगवान श्री हरि विष्णु और भगवान भोलेनाथ को प्रणाम करें और अपनी धन संबंधी समस्याओं को दूर करने की प्रार्थना करें। ऐसा करने से भगवान भोलेनाथ और भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आय में वृद्धि होती है और आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होती है। दोस्तों, यदि लंबे समय से आपके वैवाहिक जीवन में कलह और कष्ट का माहौल बना हुआ है, तब भी आपको भगवान शिव जी को शहद मिला हुआ जल अर्पित करना चाहिए। बेहतर होगा कि पति पत्नी दोनों मिलकर इस जल से शिवलिंग का अभिषेक करें और इसी तरह भगवान शिव और भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करें। ऐसा करने से वैवाहिक जीवन में चली आ रही परेशानियां दूर होती हैं और दाम्पत्य जीवन सुखमय बनता है। अगर आप विद्यार्थी हैं या आप कोई परीक्षा दे रहे हैं, परीक्षा में सफलता नहीं मिल पाती, जितनी मेहनत करते हैं उतने अच्छे अंक नहीं आ पा रहे हैं, तो आप आज के दिन शक्कर मिश्रित दूध से शिवलिंग का अभिषेक करें। इसके पश्चात इसी तरह भगवान शिव और भगवान विष्णु जी का पूजन करें। ऐसा करने से परीक्षा में सफलता मिलती है और दिमाग तेज बनता है। लेकिन दोस्तों ध्यान रखें, शिव जी का अभिषेक दूध से करते समय आप तांबे के पात्र का इस्तेमाल ना करें। निसंतान दंपत्ति जो संतान सुख की कामना करते हैं, वे आज के दिन भगवान शिव जी के शिवलिंग का जलाभिषेक करें। जलाभिषेक करने के पश्चात शिवलिंग पर गेहूं अर्पित करें। इसके बाद शिवलिंग के सामने दीपक जलाकर रामायण में वर्णित रुद्राष्टक का पाठ करें। ऐसा आपको लगातार 41 दिन तक करना है। ऐसा करने से भोलेनाथ की कृपा से संतान सुख की प्राप्ति होती है। अगर किसी बीमारी की वजह से आपको संतान सुख की प्राप्ति नहीं हो पा रही है या आपको शारीरिक दुर्बलता है, तो इससे मुक्ति प्राप्त करने के लिए आप आज के दिन भगवान शिव जी के शिवलिंग पर शुद्ध देसी घी चढ़ाएं। ध्यान रखें, आपको गाय के दूध से बना हुआ शुद्ध देसी घी ही शिवलिंग पर अर्पित करना है और रुद्राष्टक का पाठ करें। ऐसा करने से शारीरिक दुर्बलता दूर होती है।
अगर आप खूब सारा धन कमाना चाहते हैं, जल्द से जल्द अमीर होना चाहते हैं, सांसारिक सुखों की कामना करते हैं, तो आप आज के दिन भगवान शिव जी की शिवलिंग का गन्ने के रस से अभिषेक करें। गन्ने का रस ना हो तो किसी फल का रस या फिर जल में ज्यादा सी शक्कर मिलाकर आप उससे शिवलिंग का अभिषेक करें। ऐसा करने से शिव जी की कृपा से लक्ष्मी की प्राप्ति होती है और धन प्राप्ति के नए मार्ग खुलते हैं। दोस्तों, अगर आपके परिवार में किसी भी सदस्य को तेज बुखार है तो आप शिवलिंग पर जल से अभिषेक करें। इसके बाद आप बुखार को कम करने की प्रार्थना करें। ऐसा करने से बुखार जल्द ही उतर जाता है। अगर आप लंबे समय से परेशानियों से घिरे चले आ रहे हैं, समस्या ऐसी है कि कोई हल नजर नहीं आ रहा, तो आप आज के दिन शिवलिंग पर जौ अर्पित करें। ऐसा करने से लंबे समय से चली आ रही परेशानियां दूर होती हैं। दोस्तों, अगर आपको कोई रोग है या आपके बहुत सारे शत्रु हैं, कोई शत्रु है जो आपका पीछा ही नहीं छोड़ रहा, कोई शत्रु है जो आपको चैन से नहीं रहने देता, तो शत्रु को शांत करने के लिए आप आज के दिन शिवलिंग का सरसों के तेल से अभिषेक करें। इसके बाद महामृत्युंजय मंत्र ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधम पुष्टि वर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्यु मुच्य मामृतात्, इस मंत्र का आप 108 बार जाप करें। इस मंत्र का रुद्राक्ष की माला पर जाप करना बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसा करने से भोलेनाथ की कृपा से रोग तो दूर होते ही हैं, इसके साथ ही शत्रुओं का भी नाश होता है। दोस्तों, अगर आपको या आपके परिवार में किसी को टीबी या मधुमेह की समस्या है तो आप आज के दिन शिवलिंग पर शुद्ध शहद अर्पित करें। ऐसा करने से टीबी या मधुमेह की समस्या में राहत मिलती है। अगर आप भौतिक सुखों के साथ साथ अंत में मोक्ष की भी कामना करते हैं तो आज के दिन आप भगवान शिव जी की शिवलिंग पर गंगा जल से अभिषेक करें। ऐसा करने से मनुष्य को भौतिक सुखों के साथ साथ मोक्ष की भी प्राप्ति होती है। दोस्तों, अगर आपके व्यापार में बरकत नहीं हो पा रही है या आप नौकरी की तलाश कर रहे हैं, नौकरी नहीं मिल रही, या नौकरी तो है लेकिन नौकरी में तरक्की नहीं हो रही, तो इन समस्याओं को दूर करने के लिए आप आज के दिन भोलेनाथ के शिवलिंग का पंचामृत से अभिषेक करें। इसके लिए आप एक लोटे में शुद्ध जल लें, उसमें कच्चा दूध, दही, शहद, घी और शक्कर मिलाएं और अगर गंगा जल हो तो गंगा जल भी अवश्य ही मिलाएं।
अब आप इस पंचामृत से भगवान शिव जी की शिवलिंग का अभिषेक करें। अभिषेक करते समय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहें। महिलाएं और कन्याएं नमः शिवाय मंत्र का जाप करती रहें। इस तरह पूजन करने के पश्चात रात्रि के समय आप शिवलिंग के पास एक शुद्ध घी का दिया अवश्य ही जलाएं और वहीं पर बैठकर 108 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। महिलाएं और कन्याएं नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। ऐसा करने से रोजगार और व्यापार में आ रही रुकावट दूर होती है, व्यापार में बरकत होती है, रोजगार में तरक्की मिलती है। दोस्तों, भगवान भोलेनाथ को किस मनोकामना के लिए क्या द्रव्य अर्पित किया जाए, यह शिव पुराण में वर्णित है। इसलिए आप पूर्ण श्रद्धा और विश्वास के साथ यह द्रव्य भगवान भोलेनाथ को अर्पित करें। दोस्तों, ध्यान रखें, आप द्रव्य अर्पित करते समय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहें और द्रव्य अर्पित करने के पश्चात आप वहीं बैठकर 108 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। महिलाएं और कन्याएं नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। इसके पश्चात भगवान श्री हरि विष्णु जी के महामंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का भी 21 बार जाप अवश्य ही करें। आज के दिन इस तरह भगवान भोलेनाथ का पूजन करने से भगवान शिव जी के साथ साथ भगवान श्री हरि विष्णु जी की भी असीम कृपा प्राप्त होती है और मनोकामना अवश्य ही पूर्ण होती है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.